हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे daily current affairs की सीरीज में। आज है तीन मई और हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट current affairs कुछ एमसीक्यूज के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ सेशन के अंत तक। स्टार्ट करते हैं हम आज का इम्पॉर्टेंट सेशन। आज है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, जो सेलिब्रेट किया जाता है हर साल तीन मई को। इसकी शुरुआत की बात करें तो सबसे पहले हम इसका थीम देखते हैं। इस साल 2024 का वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे का थीम है a press for the planet, journalism in the face of the environmental crisis. यह है हमारे ईयर 2024 का थीम। और अगर हम इसकी शुरुआत की बात करें तो इसे पहली बार यूनेस्को के जनरल कॉन्फ्रेंस के रिकमेंडेशंस पर दिसंबर 1993 में यूएनजीए द्वारा डिक्लेयर किया गया था। तब से इस हर साल वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे तीन मई को मनाया जाता है। अगर हम बात करें यहाँ पे कि इसका एम क्या है इस दिवस को मनाने का, तो इसका लक्ष्य है प्रेस फ्रीडम के इम्पोर्टेंस को हाईलाइट करना, जर्नलिस्ट के कंट्रीब्यूशन को एक्नॉलेज करना एंड ऑल। अगर हम यहाँ पे जाने इस कि इस साल 2024 में government of Chile and UNESCO के द्वारा thirty first world press freedom day conference को होस्ट किया जा रहा है। कहाँ पे होस्ट कर रहे हैं ये? तो ये सेंटियागो में होस्ट कर रहे हैं world press freedom day conference, जो थर्टी फर्स्ट एडिशन है वो सेंटियागो में ऑर्गेनाइज किया जा रहा है यूनेस्को एंड चिले के द्वारा। और यह इस साल का जो थीम है वो आप याद रखेंगे, a press for the planet, journalism in the face of the environmental crisis. Now अब हम अपने एमसीक्यू की ओर बढ़ते हैं। हमारे सेशन का आज का एमसीक्यू है, who has conferred the Whitley Gold Award for the conservation of the greater adjutant stork? Option A है doctor Purnima Devi Barman, option B है पार्वती बरुआ, ऑप्शन सी है doctor Saumya Barman and option D है तुलसी गौड़ा। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन। इन्हें वाइटली गोल्ड अवार्ड दिया गया है इंडेंजर्ड ग्रेटर एडजटेंट स्टॉक के कंजर्वेशन के लिए, जिसे लोकली हरगिला भी कहते हैं। यह जो अवार्ड है वाइटली गोल्ड अवार्ड, इसे ग्रीन ऑस्कर भी कहा जाता है, जो यूके बेस्ड वाइटली फंड के द्वारा नेचर कंजर्वेशन में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए दिया जाता है। अगर हम डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन के बारे में जानें, इनके बारे में जानें तो यह कहाँ से है? तो यह असम से बिलोंग करती है और यह लगभग दो दशक से ग्रेटर एडजटेंट के संरक्षण के लिए वर्क कर रही हैं और इन्होंने वहाँ पे all women grass root group भी बनाया है हरगिला आर्मी के नाम से।
और यहाँ पे अगर हम अदर ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शन बी अगर पार्वती बरुआ के बारे में अगर आपको याद है तो इन्हें रिसेंटली पद्मश्री अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है और यह जो है हमारे कंट्री की फर्स्ट वुमेन महावत हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे पार्वती बरुआ किस स्टेट से बिलोंग करती है। और यह जो डी ऑप्शन है तुलसी गौड़ा, ये इन्हें शायद 2021 का पद्मश्री अवार्ड दिया गया था। नाउ अब हम अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the play true campaign to create awareness about clean sports has been organised by whom? Option A है world anti doping agency, option B है national anti doping agency, option C international Olympic committee and option D ministry of youth affairs. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। यह कैंपेन जो है आपका प्ले ट्रू कैंपेन, इसे नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी यानी नाडा के द्वारा फिफ्टींथ टू थर्टी अप्रैल तक ऑर्गेनाइज किया गया था, जो कमेमोरेट करता है वाडा के प्ले ट्रू डे को, जो वाडा के प्ले ट्रू डे को कमेमोरेट करता है और इसका एम है clean sport and anti doping practices को बढ़ावा देना। अगर आपको याद है तो हम आपको world anti doping report related चीज़ों को ऑलरेडी प्रीवियस सेशंस में बता चुके हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि वाडा यानी वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ है और नाडा यानी नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी जो है वो कब स्टैब्लिश हुई थी, आप मुझे ईयर बताएंगे। नाउ चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Which institute is collaborating with the Ministry of Ayush for 100 days, 100 cities and 100 organizations campaign? Option A, All India Institute of Ayurveda. Option B, Morarji Desai National Institute of Yoga. Option C, National Institute of Unani Medicine and option D, Central Council for Research in Yoga and Neuropathy. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी Morarji Desai National Institute of Yoga. Ministry of Ayush and ये जो Morarji Desai National Institute of Yoga है इसके द्वारा 100 days, 100 cities and 100 organisations campaign को ऑर्गेनाइज किया जा रहा है इंटरनेशनल योगा डे 2024 के उपलक्ष्य में इस कैंपेन को ऑर्गेनाइज किया गया है। और अगर हम बात करें यह जो इंटरनेशनल डे ऑफ योगा है 2024 का, तो यह टेंथ एडिशन है और इसे जो है 2015 में यूएन द्वारा इंटरनेशनल डे का दर्जा दिया गया था, इंटरनेशनल योगा डे डिक्लेयर किया गया था। चलिए, और आप मुझे यहाँ कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि इंटरनेशनल डे ऑफ योगा हर साल किस दिन मनाया जाता है, यह जून में मनाया जाता है और जून में कौन से दिन को यह मनाया जाता है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as chairperson of the Special Olympics Asia Pacific Advisory Council? Option A doctor Mallika Nadda, option B doctor Harshvardhan, option C doctor Naresh Trehan and option D doctor Kiran Bedi. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी डॉक्टर मल्लिका नड्डा। इन्हें अपॉइंट किया गया है Special Olympics Asia Pacific Advisory Council का चेयरपर्सन इन्हें अपॉइंट किया गया है। अगला क्वेश्चन है, who will be the host city of the badminton world junior championship 2025? Option A Bengaluru, option B Guwahati, option C Gujarat and option D Lucknow. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी गुवाहाटी। गुवाहाटी जो है बैडमिंटन वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप 2025 का होस्ट सिटी है, गुवाहाटी में इसे ऑर्गेनाइज किया जाएगा अगले साल। नाउ हमारा अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। अभी जस्ट हमने इसे देखा, इससे रिलेटेड एक और एमसीक्यू हमने किया, आप मुझे बताएंगे which ministry is organizing the 100 days, 100 cities and 100 organizations campaign? Option A Ministry of Health and Family Welfare, option B Ministry of Ayush and option C Ministry of Education and option D है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। नाउ इस क्वेश्चन के साथ हम अपने सेशन को यहाँ पे एंड करते हैं। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ न्यू टॉपिक्स के साथ। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं अगले सेशन में नेक्स्ट डे। धन्यवाद।